नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं TechChip यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम Raspberry Pi की मदद से कैसे एक आसानी से पावरफुल और फास्ट फाइल सर्वर या NAS सिस्टम बना सकते हैं, जिसका यूज़ आप अपने मल्टीपल डिवाइसेस के डेटा जैसे कि फ़ोटोज़, वीडियोज़, डॉक्यूमेंट्स आदि को स्टोर करने के लिए उन्हें एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस पर शेयर करने के लिए ले सकते हैं। NAS का मतलब होता है network attached storage, यानी ऐसी स्टोरेज डिवाइस जो कि नेटवर्क से अटैच होती है, जिसे आप अपने सिस्टम से बिना फिजिकल कनेक्ट किए एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि आपने नेटवर्क ड्राइव देखी होंगी, उन ड्राइव के अंदर अपने डेटा को हम वाईफाई या ईथरनेट के द्वारा ट्रांसफ़र करते हैं। तो ऐसे ही आप Raspberry Pi की मदद से अपनी नॉर्मल हार्ड डिस्क को एक नेटवर्क ड्राइव के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। आप इसके अंदर अपने डेटा को वाईफाई या ईथरनेट के द्वारा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वैसे ही आप NAS के द्वारा अपना पर्सनल क्लाउड सिस्टम बना सकते हैं, जो आपके होम या ऑफिस में बहुत काम आ सकता है। जैसे कि आप घर का ही एग्जांपल ले लीजिए, आजकल हर व्यक्ति के पास मल्टीपल डिवाइसेस होती हैं, जैसे कि स्मार्टफोन, लैपटॉप, डेस्कटॉप, आईपैड्स आदि। तो उनके डेटा को हैंडल करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमें क्लाउड पर भी फ्री में लिमिटेड स्टोरेज ही मिलती है। तो आप NAS सर्वर पर अपने फ़ोटोज़, वीडियोज़ या मूवी को स्टोर करके रख सकते हैं, अपने स्मार्टफोन या सिस्टम का डेटा का बैकअप स्टोर करके रख सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर कभी भी और किसी भी ओएस जैसे कि मैक, विंडोज़, लिनक्स, एंड्रॉयड या आईओएस से एक्सेस कर सकते हैं। तो ये काफ़ी सिंपल और यूज़फुल टेक्निक है जो कि आपके काफ़ी काम आ सकती है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आप काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए जानते हैं कि हम Raspberry Pi की मदद से कैसे एक पावरफुल और फास्ट NAS server बिल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमें इसके लिए कौन-कौन से हार्डवेयर्स की ज़रूरत पड़ेगी। हमें इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी एक Raspberry Pi बोर्ड की। आप यहाँ पर Raspberry Pi 3 या Raspberry Pi 4 में से कोई सा भी बोर्ड यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर Raspberry Pi 4 यूज़ कर रहा हूँ। मेरे पास ये एक जी बी रैम वाला वेरिएंट है, मैं यहाँ पर इसी का यूज़ करूँगा। इसके अलावा एक high speed micro S D card, U S B card reader या अडेप्टर के साथ। बाकी आप कनेक्टिविटी और पावर सप्लाई के लिए अपनी ज़रूरत के हिसाब से केबल्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि Raspberry Pi 4 की पावर सप्लाई के लिए Type C केबल, इंटरनेट के लिए ईथरनेट केबल और डिस्प्ले के लिए HDMI cable. ये आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से यूज़ में ले सकते हैं। इसके अलावा हमें स्टोरेज के लिए ज़रूरत पड़ेगी SSD या पोर्टेबल हार्ड डिस्क की। यदि आप यहाँ पर फास्ट डेटा ट्रांसफ़र चाहते हैं तो आप यहाँ पर SSD का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि SSD के अंदर रीड और राइट स्पीड हार्ड डिस्क के मुकाबले काफ़ी फास्ट होती है। और यदि आप ज़्यादा स्टोरेज चाहते हैं तो आप यहाँ पर पोर्टेबल हार्ड डिस्क का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं इस वीडियो के अंदर अपने ये पोर्टेबल हार्ड डिस्क यूज़ करूँगा, जिसका साइज़ करीब टू टी बी का है। आप यहाँ पर इंटरनल SSD या हार्ड डिस्क का भी यूज़ कर सकते हैं, पर इसके लिए आपको एक कन्वर्टर की ज़रूरत पड़ेगी, जिसकी मदद से आप अपनी हार्ड डिस्क या SSD को Raspberry Pi से कनेक्ट कर पाएंगे। इन सभी डिवाइसेस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से अपने हिसाब से इनको चेक कर सकते हैं।
अब हम देखते हैं कि हम इसको कैसे सेटअप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Raspberry Pi OS को इंस्टॉल करेंगे। इसके लिए आप अपने ब्राउज़र पर Raspberry Pi OS की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लीजिए और आ जाइए डाउनलोड पेज पर। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में ही आपको Raspberry Pi इमेजर टूल मिल जाएगा। आप इसको विंडोज़, मैक ओएस और लिनक्स के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसा भी आप ओएस यूज़ कर रहे हैं उसके हिसाब से इसको डाउनलोड कर लीजिए। आप इसी सॉफ्टवेयर की मदद से Raspberry Pi OS को डाउनलोड कर सकते हैं और इसको अपने एसडी कार्ड के अंदर फ्लैश कर सकते हैं। यदि आप इस सॉफ्टवेयर का यूज़ नहीं करना चाहते, आप यहाँ पर एचर या कोई दूसरा सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसकी मैनुअली आईएसओ इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ये तीन इमेजेस मिल जाती हैं। NAS server को बिल्ड करने के लिए आप ये वाली इमेज यूज़ कर सकते हैं। ये करीब एक जीबी की इमेज है। मैं यहाँ पर इसी इमेज का यूज़ कर रहा हूँ। इसको मैंने पहले से ही अपने सिस्टम पर डाउनलोड किया हुआ है और यहाँ पर मैंने Raspberry Pi इमेजर टूल को भी इंस्टॉल किया हुआ है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपना OS चूज़ करेंगे। आप चूज़ OS पर क्लिक करके Raspberry Pi OS को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये ऑटोमेटिक ही डाउनलोड होकर आपके SD कार्ड के अंदर राइट हो जाएगा। और यदि आपके पास पहले से ही डाउनलोड है तो आप यूज़ कस्टम पर जाकर अपनी इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं जहां पर भी आपने उसको सेव किया है। उसके बाद यहाँ पर ये इमेज सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद अपने Micro SD Card को USB कार्ड रीडर या अडेप्टर में अटैच करके अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लीजिए और उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद क्लिक कर दीजिए राइट पर, फिर इसको यस कर दीजिए। उसके बाद Raspberry Pi OS की इमेज हमारे SD कार्ड के अंदर राइट हो जाएगी। पर इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके बाद आप इसका यूज़ कर पाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। अभी Raspberry Pi OS की इमेज हमारे SD कार्ड के अंदर राइट हो चुकी है। अभी आप इसको अपने Raspberry Pi के अंदर इंसर्ट करके इसका यूज़ कर सकते हैं। यदि आपके पास एक्स्ट्रा मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड है तो आप इसको डायरेक्ट ही सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर ये आसानी से बूट हो जाएगा, फिर आप इसको सेटअप कर पाएंगे। आप यहाँ पर इंटरनेट के लिए ईथरनेट या वाईफाई का भी यूज़ कर सकते हैं, पर यदि आप यहाँ पर फास्ट डेटा ट्रांसफ़र स्पीड चाहते हैं तो आप यहाँ पर वाईफाई का यूज़ ना करें, आप यहाँ पर ईथरनेट का यूज़ करें, क्योंकि ईथरनेट पर आपको डाटा ट्रांसफ़र की स्पीड फास्ट मिलेगी। और यदि आपके पास एक्स्ट्रा मॉनिटर, कीबोर्ड या माउस नहीं है तो आप इसको SSH के द्वारा भी सेटअप कर सकते हैं, पर इसके लिए आपको ईथरनेट का ही प्रयोग करना होगा, तभी आप इससे कनेक्ट हो पाएंगे। पर उससे पहले हमें यहाँ पर SSH को इनेबल करना होगा। SSH को इनेबल करने के लिए आप इसका बूट फोल्डर ओपन कर लीजिए और यहाँ पर एक फ़ाइल क्रिएट कर दीजिए SSH नाम से। आप इस फाइल को कैसे भी क्रिएट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि इसका एक्सटेंशन यहाँ पर कुछ भी नहीं होना चाहिए, यहाँ पर केवल फाइल का नाम SSH होना चाहिए। उसके बाद जब आप इसको बूट कराएंगे तो यहाँ पर SSH ऑटोमेटिक ही इनेबल हो जाएगा। फिर अपने Raspberry Pi को ईथरनेट के द्वारा अपने नेटवर्क से कनेक्ट कर लीजिए। नेटवर्क से कनेक्ट करने के बाद इसको ऑटोमेटिक ही एक आईपी असाइन हो जाएगी। आपको इस आईपी को फाइंड करना होगा, आप इसको कैसे भी फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद हम इसको SSH के द्वारा कनेक्ट कर पाएंगे। तो Raspberry Pi के आईपी को फाइंड करने के लिए आप यहाँ पर कोई भी आईपी स्कैनर का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं एडवांस आईपी स्कैनर का यूज़ कर रहा हूँ। इसको मैंने अपने सिस्टम पर पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है। आप इसको ओपन करने के बाद अपने नेटवर्क की आईपी रेंज यहाँ पर टाइप कर दीजिए।
उसके बाद इसको स्कैन कीजिए तो आपके नेटवर्क से जितनी भी डिवाइस कनेक्ट हैं उन सभी की डिटेल यहाँ पर आ जाएगी, जैसे कि उनकी आईपी, उनका होस्ट नेम, उनका मैक एड्रेस आदि। तो आप यहाँ से Raspberry Pi की आईपी का पता लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर Raspberry Pi की आईपी फाइंड हो चुकी है। यहाँ पर Raspberry Pi का होस्ट नेम, उसकी आईपी, उसका मैक एड्रेस आ रहा है। तो हम यहाँ से इसकी आईपी को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम इसको SSH के द्वारा कनेक्ट करेंगे। तो आप इसके लिए कमांड प्रॉम्प्ट, पावर शेल या पट्टी सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हैं। यदि आप मैक ओएस या लिनक्स का यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पर टर्मिनल का यूज़ कर सकते हैं। प्रोसेस बिल्कुल सेम ही है। तो यहाँ पर मैं पावर शेल का यूज़ कर रहा हूँ। पावर शेल को ओपन करने के बाद हम यहाँ पर कमांड लगाएंगे S S H pi at the rate और जो हमने I P copy की थी उसको यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। इसको यहाँ पर यस कर दीजिए। यस करने के बाद यहाँ पर पासवर्ड डालिए। इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है रास्पबेरी। फिर आप अपने Raspberry Pi से कनेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए अभी हम यहाँ पर कनेक्ट हो चुके हैं। कनेक्ट होने के बाद हम इसको यहाँ पर अपडेट करेंगे। तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo apt update। उसके बाद यहाँ पर ये अपडेट हो जाएगा। यदि आप यहाँ पर पुरानी iOS इमेज यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको अपग्रेड भी कर लीजिए, पर मैं इसको यहाँ पर अभी अपग्रेड नहीं करूँगा। अभी ये अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद हम अपनी Raspberry Pi की सिक्योरिटी के लिए इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड चेंज करेंगे। तो इसके लिए कमांड लगाइए पास डब्ल्यू डी। यहाँ पर आप अपना करंट पासवर्ड डालिए जो कि है रास्पबेरी। उसके बाद आप यहाँ पर कोई भी नया पासवर्ड सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पाई यूज़र का पासवर्ड अपडेट हो जाएगा। पासवर्ड अपडेट होने के बाद हम यहाँ पर अलग फाइल सिस्टम के लिए टूल्स को इंस्टॉल करेंगे। जैसे कि जो मेरी पोर्टेबल हार्ड डिस्क है वो एक्स फैट फाइल सिस्टम के अंदर फॉर्मेट है, तो हम यहाँ पर इनके लिए टूल्स को इंस्टॉल करेंगे। इसके लिए कमांड लगाइए sudo apt install exFAT utils, exFAT fuse और एन टी एफ एस के लिए N T F S three G. वैसे आपको N T F S three G यहाँ पर पहले से इंस्टॉल मिल जाएगा, आपको इसको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके पास इंस्टॉल नहीं है तो आप इसको इस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास N T F S three G का ऑलरेडी न्यूएस्ट वर्जन है। अभी यहाँ पर ये दोनों टूल इंस्टॉल हो रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पर फाइल sharing के लिए Samba और Samba के टूल्स को इंस्टॉल करेंगे। तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo apt install samba, samba common bin. तो यहाँ पर ये Samba server इंस्टॉल हो जाएगा। आप इसकी मदद से अपने डेटा को नेटवर्क पर आसानी से शेयर कर सकते हैं। इसके लिए हमें इसको कॉन्फ़िगर करना होगा जिससे कि कोई भी डिवाइस हमारे शेयरेबल डाटा को एक्सेस कर सके। तो अभी यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है। फिर इसके बाद अपनी पोर्टेबल हार्ड ड्राइव या एस एस डी को अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लीजिए। तो अभी मैंने अपनी टू टी बी की पोर्टेबल हार्ड डिस्क को अपने Raspberry Pi से कनेक्ट कर लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये यहाँ पर कनेक्ट हो चुकी है। आप इसकी डिटेल देख सकते हैं और यहाँ पर ये ऑटोमेटिक ही माउंट भी हो चुकी है। तो पहले हम इसको अनमाउंट करेंगे, हम यहाँ पर इसको अपने हिसाब से सेटअप करेंगे।
अनमाउंट करने के लिए आप कमांड लगा सकते हैं sudo u mount hyphen capital R और जिस भी माउंट पॉइंट पर ये माउंट है वो पूरा पाथ आप यहाँ पर सेट कर दीजिए। उसके बाद ये अनमाउंट हो जाएगा। अनमाउंट करने के बाद हम इसको अपने हिसाब से माउंट कराएंगे। तो आप इसको जहाँ भी माउंट कराना चाहते हैं वहाँ पर एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लीजिए। जैसे कि मैंने रूट के अंदर टी सी नेस पाई नाम से डायरेक्टरी क्रिएट कर दी है। हम इसी के अंदर अपनी पोर्टेबल हार्ड डिस्क को माउंट कराएंगे, पर उससे पहले हम इसकी कुछ ज़रूरी परमिशन सेट कर देते हैं। पहले हम इस डायरेक्टरी का ओनर चेंज करेंगे, तो इसके लिए कमांड लगाइए sudo chown hyphen capital R root colon users और आपकी डायरेक्टरी का पाथ। तो यहाँ पर ओनर चेंज हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर परमिशन सेट करेंगे, तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo chmod hyphen capital R और हम यहाँ पर यूजर ग्रुप्स के अंदर परमिशन सेट करेंगे रीड, राइट और एग्जीक्यूट की, अदर्स के लिए केवल रीड और एग्जीक्यूट। और उसके बाद आपकी डायरेक्टरी का पाथ, तो यहाँ पर ये परमिशन सेट हो जाएगी। ये परमिशन सेट होने के बाद हम यहाँ पर अपनी हार्ड डिस्क को माउंट कराएंगे, तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo mount आपके हार्ड डिस्क का पाथ जो कि है डेव एस डी ए वन, आप इसको ऊपर से देख सकते हैं। उसके बाद आप इसको जहां माउंट कराना चाहते हैं वो पाथ आप यहाँ पर सेट कर दीजिए। तो जो हमने अभी डायरेक्टरी क्रिएट की थी मैंने उसका पाथ यहाँ पर सेट कर दिया है। उसके बाद ये यहाँ पर माउंट हो जाएगा। ये देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं ये माउंट हो चुकी है। इसका फाइल सिस्टम एक्सफैट है और ये यहाँ पर माउंट हो चुकी है। अब इसके बाद हम Samba server का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, तो उसके लिए आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल को किसी टेक्स्ट एडिटर के अंदर ओपन कर लीजिए। मैं इसको नैनो के अंदर ओपन कर रहा हूँ और ये फाइल मिलेगी आपको ई टी सी के अंदर Samba के अंदर S M B dot conf नाम से। तो यहाँ पर आप अपने Samba server की ज़रूरी सेटिंग्स कर सकते हैं, इसकी सिक्योरिटी सेट कर सकते हैं, यहाँ पर परमिशन सेट कर सकते हैं, डायरेक्टरी सेट कर सकते हैं कि आपको कौन सी डायरेक्टरी को शेयर करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने शेयर डेफिनेशंस के अंदर रीड ओनली को नो कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर अपने NAS का सेटअप करेंगे, तो आप इसके लास्ट में आ जाइए, तो आप अपने सर्वर का नाम यहाँ पर सेट कर दीजिए। आप यहाँ पर कोई भी नाम दे सकते हैं, मैंने नाम दे दिया TechChip NAS पाई। फिर आप इसके अंदर अपने हिसाब से सेटिंग्स कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कमेंट सेट कर दिया है, पाथ सेट कर दिया है जो भी हमको शेयर करना है। तो यहाँ पर मैंने अपनी ड्राइव को माउंट कराया था, वो पाथ यहाँ पर मैंने सेट कर दिया है। आप अपनी ड्राइव का कोई फोल्डर शेयर करना चाहते हैं तो उसका पाथ आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैंने पूरी ड्राइव को ही शेयर कर दिया है। रीड ओनली को यहाँ पर मैंने नो कर दिया है और यहाँ पर मैंने परमिशन भी सेट कर दी है, पब्लिक को नो कर दिया है और वैलिड यूज़र के अंदर मैंने TechChip डाल दिया है। आप यहाँ पर कोई भी यूज़र डाल सकते हैं, बस आपको बाद में ये यूज़र क्रिएट करना होगा। तो पहले हम इस फाइल को सेव करके बंद कर देंगे। अब इसके बाद हम यूज़र को क्रिएट करेंगे जो अभी हमने कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर डाला था। तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo user add hyphen m hyphen capital G। हम इसको यूज़र ग्रुप्स के अंदर ऐड करेंगे। उसके बाद आपके यूज़र का नाम, आप जिस भी नाम से यूज़र बनाना चाहते हैं वो नाम आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। फिर आप इस कमांड को रन करा दीजिए, तो यहाँ पर ये यूज़र क्रिएट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर यूज़र क्रिएट हो चुका है। ये यूज़र क्रिएट होने के बाद हम यहाँ पर इसका पासवर्ड सेट करेंगे, तो इसके लिए कमांड लगाइए sudo passwd और आपके यूज़र का नाम।
और आप इसका कोई भी नया पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद इसका पासवर्ड यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। उसके बाद हम इस यूज़र को सांबा के अंदर ऐड करेंगे। तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo S M B pass W D hyphen A और आपके यूज़र का नाम। फिर आप यहाँ पर कोई नया एस एम बी का पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर ये यूज़र एस एम बी के अंदर ऐड हो जाएगा। फिर आप इस यूज़र और आपके दिए गए पासवर्ड से अपनी हार्ड डिस्क को नेटवर्क पर एक्सेस कर पाएंगे। तो अभी यहाँ पर हमारा बेसिक सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अभी इसके बाद हम यहाँ पर सांबा को रीस्टार्ट करेंगे, जो भी हमने यहाँ पर चेंजेस किए हैं उनको अप्लाई करने के लिए। तो उसके लिए आप कमांड लगाइए sudo service S M B D restart. तो यहाँ पर एस एम बी सर्विस रीस्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद हम यहाँ पर एन एम बी डी सर्विस को भी रीस्टार्ट करेंगे। तो अभी यहाँ पर ये दोनों सर्विस रीस्टार्ट हो चुकी हैं। तो अभी आप इसको अपने लोकल नेटवर्क पर किसी भी दूसरी डिवाइस से एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि विंडोज़, मैक, लिनक्स, एंड्रॉयड या आईओएस से। मैं आपको इसको पहले विंडोज़ से कनेक्ट करके बताता हूँ। यहाँ पर मैंने रन बॉक्स ओपन किया और अपने Raspberry Pi की आईपी टाइप की। उसके बाद जो आपने सर्वर का नाम दिया था आप वो नाम टाइप करके अपनी हार्ड डिस्क को एक्सेस कर सकते हैं। पर उससे पहले आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। जो भी आपने सांबा के लिए यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट किया था वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। ये देखिए अभी हम यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी हार्ड ड्राइव भी ओपन हो चुकी है। अभी आप यहाँ पर अपने सिस्टम का बैकअप स्टोर कर सकते हैं, अपने डेटा को स्टोर कर सकते हैं या यहाँ से किसी भी डेटा को अपने सिस्टम पर कॉपी कर सकते हैं और आप इसको नेटवर्क ड्राइव की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए दिस पीसी पर जाकर क्लिक कीजिए मैप नेटवर्क ड्राइव पर और जो भी आपके सर्वर का पाथ है वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए और क्लिक कर दीजिए फिनिश पर। उसके बाद ये ड्राइव यहाँ पर मैप हो जाएगी। ये देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ड्राइव यहाँ पर मैप हो चुकी है। अभी ये आपके माई कंप्यूटर पर आ चुकी है। आप इसको कभी भी यहीं से ही एक्सेस कर सकते हैं। अभी आप इसको किसी भी ओएस से एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको मैक ओएस से भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फाइंडर पर Raspberry Pi आ रहा है। अभी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। आपने जो भी यूज़र नेम और पासवर्ड सेट किए थे उसके द्वारा आप यहाँ पर इसको एक्सेस कर सकते हैं। ये देखिए ये यहाँ पर आ चुका है। ये जो आप TechChip देख रहे हैं ये हमारा Raspberry Pi का यूज़र है और ये हमारी ड्राइव है जो हमने शेयर की थी। अभी आप इसको अपने मैक ओएस से भी एक्सेस कर सकते हैं। आप भले ही ये hard disk N T F S file system के अंदर फॉर्मेट हो तो अभी आप इसको मैक ओएस से एक्सेस कर पाएंगे। पर अभी हमें इसमें और भी कॉन्फ़िगरेशन करनी होंगी। जैसे कि मान लीजिए अभी आप अपने Raspberry Pi को रीस्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर हमारी ड्राइव ऑटोमेटिक माउंट नहीं होगी, फिर ये आपको मैनुअली वापस से माउंट करानी होगी, तभी आप अपनी पोर्टेबल हार्ड डिस्क को एक्सेस कर पाएंगे। तो इसको फिक्स करने के लिए आपको एफ एस टैब के अंदर कॉन्फ़िगरेशन करना होगा। इसके लिए आप इस फाइल को ओपन कर लीजिए। ये फाइल मिलेगी आपको ई टी सी के अंदर एफ एस टैब नाम से। तो अभी हम इसमें ऑटो माउंट के लिए कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। यहाँ पर मैंने अपनी हार्ड डिस्क का पाथ सेट कर दिया। उसके बाद आप इसको कहाँ पर माउंट कराना चाहते हैं वो पाथ सेट कर दिया। फाइल सिस्टम हम यहाँ पर ऑटो रखेंगे, बाकी सारा हम इसको डिफ़ॉल्ट ही रखेंगे। आप ये पूरी सेटिंग ऊपर से देख सकते हैं, जैसे ही ऊपर सेट है वैसे ही आप इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। उसके बाद आप इस फाइल को सेव करके बंद कर दीजिए।
तो अभी यहाँ पर ये कॉन्फ़िगर हो चुका है। अभी आप जब अपने Raspberry Pi को रीस्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक ही माउंट हो जाएगा। अभी आपको मैनुअली माउंट कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि देखिए, मैंने अपने Raspberry Pi को रीबूट किया। अभी मैं इसको वापस कनेक्ट करके चेक करता हूँ कि यहाँ पर ये ऑटोमेटिक माउंट होता है या नहीं। अभी ये रीबूट हो चुका है, मैं इसको वापस से कनेक्ट कर लेता हूँ और ये देखिए, ये यहाँ पर माउंट हो चुका है। तो अभी आप जब भी अपने Raspberry Pi को रीस्टार्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही आपके दिए गए पाथ पर माउंट हो जाएगा। और ये देखिए, ये अभी वर्क भी कर रहा है। यहाँ पर हमारी हार्ड डिस्क ओपन हो रही है। अभी ज़रूरी नहीं है कि आप उसी ड्राइव को यहाँ पर कनेक्ट करें, आप यहाँ पर किसी दूसरी ड्राइव को भी कनेक्ट कर सकते हैं, वो भी यहाँ पर इसके रीस्टार्ट होने के बाद ऑटोमेटिक माउंट हो जाएगी। अब इसके बाद एक और प्रॉब्लम आपको आ सकती है, वो है आईपी की। कई बार हो सकता है कि जब आप इसको रीस्टार्ट करें तो उसको कोई दूसरी आईपी असाइन हो। आईपी चेंज होने के बाद आपने जो ड्राइव मैप की है वो भी यहाँ पर एक्सेस नहीं होगी, तो आप इसकी आईपी को फिक्स कर सकते हैं। इसके लिए आप D S C P C D config file के अंदर चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर स्टैटिक आईपी को कॉन्फ़िगर करने के लिए सेटिंग मिल जाएंगी। ये देखिए, यहाँ पर ऑलरेडी सेटिंग दे रखी है। आप इसको अनकमेंट करके अपने हिसाब से यहाँ पर आईपी को फिक्स कर सकते हैं। वैसे भी मैंने इसको फिक्स करना अपने कई वीडियोज़ में बताया हुआ है। तो इस तरह से आप यहाँ पर Raspberry Pi के द्वारा अपना NAS server बिल्ड कर सकते हैं, अपना पर्सनल क्लाउड सर्वर सेटअप कर सकते हैं, जहाँ से आप अपने डेटा को स्टोर और एक्सेस कर सकते हैं, अपनी नॉर्मल हार्ड डिस्क को नेटवर्क ड्राइव के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं और इसको अपने लोकल नेटवर्क पर कहीं पर भी और किसी भी डिवाइस से एक्सेस कर सकते हैं। तो बताइए दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि यहाँ पर मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी नए वीडियो के अंदर। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।